बांग्लादेश में कई महत्वपूर्ण प्रदर्शन हुए हैं। इनमें 2013 में शाहबाग आंदोलन शामिल है, जो वॉर क्राइम ट्रिब्यूनल के फैसलों के खिलाफ था। 2018 में छात्र आंदोलन ने शिक्षा सुधारों की मांग की, जबकि 2020 में कोविड 19 और आर्थिक समस्याओं के चलते विरोध प्रदर्शन हुए। हाल के प्रदर्शनों में, जैसे कि 2024 में, राजनीतिक और चुनावी मुद्दों पर भी जोर दिया गया है। किसी विशेष आंदोलन बांग्लादेश में आरक्षण विरोधी प्रदर्शन मुख्यतः 2024 में देखने को मिले। छात्रों और नागरिकों ने सरकारी नौकरियों और शिक्षा में आरक्षण की नीति के खिलाफ आवाज उठाई। वे इस नीति को नए भर्तियों में समानता और मेरिट आधारित चयन के खिलाफ मानते हैं। प्रदर्शनकारियों ने आरक्षण में सुधार की मांग की ताकि यह अधिक पारदर्शी और प्रभावी हो सके।